तो यह वादा एक question देखो प्यारे बच्चे, इस question में क्या कहा जा रहा है कि हमारे पास fx graph है, fx graph क्या होता है, force और displacement का graph है, और particle 0.1 kg का है, subjected to a force, इस पे force लग रहा है, that vary with distance यहाँ पर, if the particle start from x is equal to 0 पर, velocity कितनी थी, particle start from rest, मतलब rest से start हुआ, at x is equal to, यहाँ पर, x is equal to 0 पर, उसकी initial speed 0 है, तो कहता है, इस point x is equal to 12 पर, x is equal to 12 पर, उसकी speed कितनी है, obviously देखो, अगर तुम देखोगे, speed जो है, यह velocity नहीं होगा, speed होगा, आप understood magnitude पूछा जा रहा है, तो यहाँ पर तुम देखोगे, change in speed अगर तुम देखोगे, तो work energy थी नहीं लगा दो, जो fx का graph है, अगर मैं इधर f बनाता हूँ, और इधर x बनाता हूँ, तो इस rectangle का जो area है, वो fx के बराबर होगा, that is work done, मतलब work done जो होता है, area under fx curve, area of area under fx curve, fx का जो curve है, उसका जो area, यह वाला जो area under the curve आएगा, यह वाला area, वो क्या देगा, work done देगा, ठीक न, तो इसका मतलब भी होगा है, पहले work done निकाल लेते हैं, तो इसका area निकाल लो, तो यह area पूरा है, क्या है, ट्रेंपेजियम है, तो अगर ट्रेंपेजियम के area कैसे लिखते हैं, तो 1 by 2, sum of parallel side, sum of parallel side, और multiplied by उनकी बीच का distance, height, ठीक है, ट्रेंपेजियम के area ऐसे ही आ जाता है, यह पूरी जो geometry है, इसकी area, नहीं तो दो triangle का rectangle का निकाल के जोड़ दो, तो 1 by 2 यहां से sum of parallel side, जो parallel side है, वो 8 है, एक, यह वला, जो यह वला, जो है, वो 8 minus, 8 minus 4 है, और plus, दूसरा जो है, यह वली side कितनी है जाएगी भाई, एक parallel side, यह वली, this one the parallel side, and this one the parallel side, ठीक है, तो यह कितना आ जाएगा, तो यहां से आ जाएगा, अब ना देखो, एक आ जाएगा, यह वला जो आ जाएगा, तो 8 minus 4, that is 4 आ जाएगा, और यह लोर वला जाएगा, 12, तो यहां से आ जाएगा, 12, और multiplied by इनके बीच का separation, तो इनके बीच का separation कितना है, तो इ 10, parallel side के बीच, ठीक है, अगर आप area ऐसे formula नहीं निकालने आता है, तो दो triangle का निकाल के, एक rectangle का जोड़ दोगे, तो यह बात बन जाएगा, ठीक है, तो इनके बीच का यह 10, तो देख लेते हैं, कितना आ जाता है, तो जब मैं इसको solve करता हूँ, तो work done मेरे को मिलने वाला ह यहां पर work done मिले वाला है, 1 by 2 multiplied by 4, और plus 12, और multiplied by यहां से 10, तो यह जाएगा 5 times कट जाएगा, और यह जाएगा 16 पाचे 80, तो 80 Joule जो है work done हुआ होगा, इससे मुझे पता चल गया, अब मैं लगा देता हूँ, work energy theorem, work energy theorem क्या होता है, work energy theorem यह कहता है, कि work done by all the forces must be equal to change in kinetic energy, तो change in kinetic energy, kinetic energy final, जो की चाहिए, और minus kinetic energy इसकी initial कितनी थी, 0 ती, तो यहां से आजाएगा half mb square, और initially यहां से 0, और work done by all the forces is equal to 80 Joule, तो यहां से तुम देखोगे, 80 और 1 by 2, और mass कितना है, 0.1, और यहां से speed b square, जो कि हमें यहां से मिल जाएगा, तो यहां से further इसको solve करेगे, तो b square की value आजाएगी, वो 80 multiplied by 2, यहां से, और 0.1, उपन नीचे 10 से multiply कर दोगे, तो यह point हट जाएगा, और यह under root speed ले लोगे यहां से, तो 16, यह under root, तो यहां से, 40 meter per second, that is the speed, अब देखोगे, इसमें से कौन सा हमारा match करता है option, तो अगर उसमें से देखोगे, तो 40 मतलब यहां, D option अपना match कर जाता है, thank you, bye bye, take care.